Hello friends and welcome to options for tomorrow. आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है आज का Option Chain Analysis वीडियो में। गुड मॉर्निंग। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। शुरू करते हैं आज का Option Chain Analysis वीडियो। वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में गैप अप देखने को मिला। और गैप अप देखने के बाद फिलहाल मार्केट एक पॉज मोड में है, कोई फ्रीक्वेंट मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही निफ्टी में ना ही बैंक निफ्टी में। तो अगर अभी निफ्टी को देखें, मूव कर रहा है 17,700 के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर, 17,700 के लेवल के ऊपर। ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेवल 17,800 का है, जो कई दिनों से एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, 17,800। साथ ही साथ बैंक निफ्टी की बात करें, अगर बैंक निफ्टी एक पूरे पॉज मोड में चला गया है, 42,400 के आसपास के प्रीमियम के आसपास मूव कर रहा है। ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेवल 42,500 का। तो सबसे पहले निफ्टी को चेक करते हैं, 17,800 का लेवल और 700 का लेवल, क्या हमें वहाँ कॉल राइटिंग दिखती है जिससे कि मार्केट शायद और नीचे जा सकती है, या फिर पुट राइटिंग दिखती है तो कहीं पे सपोर्ट दिखाई दे सकता है। सीधे चलते हैं निफ्टी के ऑप्शन चेन में, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। 17,800 और 17,700, ये दो स्ट्राइक प्राइस चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 17,800 को देखें तो अब मुझे कॉल राइटिंग दिखाई देनी अच्छी चाहिए वैसे, तो यहाँ पर भी फ़िलहाल आपको 21,000 ऑलमोस्ट चेंज इन हुई है कॉल राइटिंग में, काफ़ी अच्छा है। और इधर सिर्फ 1,000 है। नंबर्स अभी बहुत बड़े कोई नहीं आए हैं, बट फिर भी जो फिगर है वो काफ़ी अच्छा है कॉल राइटिंग में। साथ के साथ 1,90,000 मीन्स ऑलमोस्ट 2 लाख का आसपास जो है इसमें आपको ओपन इंटरेस्ट भी दिखाई दे रहा है कॉल राइटिंग में। वॉल्यूम की बात करें, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स यहाँ ट्रेड हो रहे हैं। तो 17,800 क्लियर कट एक रेजिस्टेंस डिक्लेयर हो चुका है ऑप्शन चेन में। आप बात करते हैं 17,700 की, एक बार बात कर लेते हैं। 17,700 को देखें तो सिर्फ six thousand almost change in Y है। इधर अगर हम देखें तो चेंज इन वाई हमारा पुट साइड ज़्यादा हो रहा है 17,700 में, 1,82,000 समथिंग ओपन इंटरेस्ट इधर है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो लगभग वॉल्यूम सेम नंबर्स के आसपास ट्रेड हो रहा है। ये थोड़ा सा एक टाइट जोन वॉल्यूम्स की वजह से बन सकता है। फिलहाल थोड़ा सा प्रेशर सपोर्ट की तरफ ज़्यादा है 17,700 में। साथ ही साथ 17,750 भी चेक करते हैं। 17,750 को अगर देखें, 31,000 का change in Y call writing में और 25,000 का change in Y put writing में। ओपन इंटरेस्ट भी इधर रेजिस्टेंस की तरफ ज़्यादा है। वॉल्यूम की बात करें तो भी रेजिस्टेंस की तरफ ज़्यादा है। तो मीन्स मार्केट अभी फिलहाल जो सिनेरियो बना रहा है वो 17,700 से 800 के बीच में ही मूवमेंट का कहीं बना रहा है, क्योंकि 17,700 पे सपोर्ट अच्छा ले रहा है वो और 800 पे रेजिस्टेंस दे रहा है। तो अभी फिलहाल मार्केट इन दो पॉइंट्स के बीच में ही कहीं मूवमेंट देने की कोशिश कर सकती है। बड़े नंबर्स और कहीं ढूंढे तो और कहीं खासम खास कोई बड़े नंबर्स हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं और <coughs> अभी मार्केट वहीं पर मूव भी कर रहा है। ये 800 का लेवल है, 700 का लेवल है। फिलहाल मार्केट ऑलमोस्ट जहां तक शायद यहां तक मूवमेंट ही लेने की कोशिश करेगी। कुछ इस तरीके का अगर आपको मूवमेंट दिखता है तो शायद आपको यहाँ से कहीं एक बार सपोर्ट देखने को मिल सकता है, जब ये आरएसआई शायद यहाँ 60 के आसपास टच करके दोबारा एक सपोर्ट लेने की कोशिश करे। और हो सकता है पहला टारगेट अगर आप यहाँ से सपोर्ट लेता है तो पहला टारगेट अगर आप कॉल में बनाते भी हैं तो आपका ये टारगेट होना चाहिए seventeen thousand seven hundred, seven hundred seventy के आसपास। अगर यहाँ से कहीं कोई बुलिश मोमेंटम दिखता है, पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है 17,700 पर आते हुए टाइम, तो एक हमें यहाँ से एक सपोर्ट दिख सकता है मार्केट में। अभी फिलहाल बात करें बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी ने सपोर्ट ले लिया है 42,400 के आसपास, थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रहा है। आरएसआई भी देखें तो ऑलमोस्ट 60 के ऊपर है और 60 के ऊपर आरएसआई मीन्स एक बुलिश मोमेंटम हम मान सकते हैं, बुलिश ट्रेंड मान सकते हैं जब तक आरएसआई 60 के ऊपर रहेगा तब तक। और 42,500 का लेवल चेक करें जो अपकमिंग रेजिस्टेंस बन सकता है बैंक निफ्टी के लिए, तो बनेगा कि नहीं बनेगा ये चल के चेक करते हैं सीधे ऑप्शन चेन में। 42,500 का लेवल, 42,500 का लेवल, यस 42,500 का लेवल अगर हम देखें तो call writing 32,000 something change in हुई है, 1,36,000 का ओपन इंटरेस्ट है। अगर पुट राइटिंग देखें तो 42,000 के आसपास है। पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी हो रही 42,500 पर। ओपन इंटरेस्ट काफ़ी कम है। वॉल्यूम्स की बात करें तो वॉल्यूम्स कॉल राइटिंग में काफ़ी अच्छे ज़्यादा ट्रेड हो रहे हैं। तो <coughs> कॉल राइटिंग में वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे ट्रेड होने का मतलब है कि अभी थोड़ा सा प्रेशर रहेगा 42,500 पर, मार्केट उसको नीचे डाउन करने की कोशिश करेगी, शायद ब्रेक होने में टाइम लगे अगर बुलिश मोमेंटम मार्केट का रहा। फिलहाल तो कोई नज़र बुलिश मोमेंटम अभी आ नहीं रहा है, सिर्फ चेंज इन ओआई एक है जो पुट राइटिंग में थोड़ा सा ज़्यादा है 42,500 पे। बट अभी जो सारे नंबर्स वैसे प्रेडिक्शन जो मतलब एक एनालिसिस के हिसाब से प्रेशर जो दे रहे हैं वो कॉल राइटिंग की तरफ दे रहे हैं, तो मीन्स थोड़ा सा वहाँ पे पॉज मोड रह सकता है बैंक निफ्टी के लिए। 42,500 के आसपास जब मार्केट पहुंचेगा तो यहाँ पर कहीं आपको शायद इस तरीके से प्रेशर दिखेगा ऊपर से, जो वॉल्यूम्स क्योंकि कॉल राइटिंग में काफ़ी अच्छे ट्रेड हो रहे हैं 42,500 के, तो मार्केट यहाँ तक कहीं आपको सस्टेन करता हुआ थोड़ा सा पॉज लेता हुआ नजर आएगा और <clears throat> मतलब ऊपर से दबाव रहेगा जो मार्केट को ऊपर नहीं जाने देगा 42,500 का थोड़ा सा। तो अगर वॉल्यूम्स हमारे साथ निकल जाते हैं पुट राइटिंग की तरफ तो फिर शायद 42,500 में तोड़ने के भी चांसेस बन सकते हैं। 42,400 के लेवल को अगर देखें तो 42,400 अगर आप देखेंगे, एक मिनट रिफ्रेश कर लेता हूँ, 42,400 के लेवल देख लेते हैं एक बार। 42,400 के लेवल देखें तो काफ़ी अच्छी कॉल राइटिंग है, 80,000 समथिंग, ज़बरदस्त कॉल राइटिंग 42,400 पर, और पुट राइटिंग भी 78,000 की है। वॉल्यूम्स को अगर हम देखें 42,400 पर तो seven lakh thirty thousand call writing की तरफ वॉल्यूम ट्रेड हो रहे हैं और इधर वॉल्यूम 5 लाख ट्रेड हो रहे हैं। तो फिलहाल नंबर्स जो हैं वॉल्यूम्स की भी बात करें तो हमें कॉल राइटिंग की तरफ थोड़े से दिख रहे हैं 42,400 पर भी, 42,300 पे भी। और पुट राइटिंग अगर एक अच्छी बात करें तो फिलहाल पुट राइटिंग्स भी लगभग इन्हीं नंबर्स पे दिखाई दे रहे हैं। 42,300 पे चेंज इन वाई काफ़ी अच्छा है, 66,000 के अप्रॉक्स है। और 42,400 की बात करें तो चेंज इन वाई लगभग सिमिलर है, तो 42,400 थोड़ा सा मिड जोन भी रह सकता है, थोड़ा सा वॉल्यूम्स हमें कॉल राइटिंग की तरफ दिखाई दे रहे हैं। तो थोड़ा सा अभी मार्केट का ऐसे बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम ऊपर की तरफ जाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। और आई होप कि मार्केट शायद कुछ इस तरीके से रिकवरी करने के बाद अगर हमें ऑप्शन चेन में काफ़ी अच्छी पुट राइटिंग दिखती है 42,300 या 400 पे, तो उसके बाद फिर हमें एक बुलिश मोमेंटम दिखाई दे पुट राइटिंग जब बढ़े। सो आई होप गाइज आप सब लोगों को अच्छा लगा होगा। प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। जिन्होंने भी Combo Course नहीं ज्वाइन किया है, करना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं Options Trading के बारे में, खासकर निफ्टी और बैंक निफ्टी में स्टार्टिंग से बिगिनिंग से, तो वेबसाइट पर जा सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और इस बटन पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को फिलअप करके फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं कोर्स की। कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। So thank you very much. WhatsApp पे आप इस पर मैसेज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.